Hello students, welcome back to 90 days challenge by Vidyamandir classes. मैं हूं सागर चावला, आपका मैथमेटिक्स मेंटोर। जैसे कि आप जानते हैं कि इस वीडियोस का पर्पस ये है कि आपकी तैयारी को और स्ट्रॉन्ग करना, जो आप लोगों ने तैयारी करी है उसको मार्क्स में कन्वर्ट करना। तो इसी चीज़ को आगे बढ़ाते हुए मैं आज आपके लिए एक बहुत अच्छा क्वेश्चन लेके आया हूँ ट्रिग्नोमेट्री का। तो देखते हैं क्वेश्चन है क्या। देखो बेसिकली क्या है कि दो एंगल्स है हमारे पास एक्स और वाई में, दो एंगल है एक्स वाई, उसको एक हमारे को एक एक्सप्रेशन दे रखा है ट्रिग्नोमेट्री के टर्म्स में कि वो इस एक्सप्रेशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, cos x plus cos y minus cos x plus y equals to three by two. साथ में कुछ कंस्ट्रेंट है एक्स और वाई पर और पूछ रहा है कि sine x plus cos y की वैल्यू बताओ, है ना। तो हमारा पर्पस क्या रहेगा, पहली बात तो इसमें से कुछ ये काम किया जाए, कुछ ये तिकड़म लगाया जाए कि एक्स या वाई की वैल्यू हमारे पास आ जाए, तो दैट मैं एक्स और वाई की वैल्यू यहाँ पुट करूँ तो मेरे पास इसकी वैल्यू आ जाए। अब बेटा जैसे कि आप लोग जानते हैं कि ट्रिग्नोमेट्री में आप लोगों ने बहुत प्रैक्टिस करी होगी जब क्वेश्चंस की, तो एंगल्स को निकालने के लिए हम एक थोड़ी सी ट्रिक यूज कर रहे थे, क्या कि ट्रिग्नोमेट्री को इस तरीके से लिखा जाए कि दो प्रोडक्ट बन जाए, है ना, दो प्रोडक्ट बन जाए, दो एक्सप्रेशन ऐसे प्रोडक्ट में आ जाए कि दोनों का प्रोडक्ट जीरो आ रहा हो। अब होगा क्या, आइदर फर्स्ट वाले ब्रैकेट को जीरो कर देंगे या फिर सेकंड वाले ब्रैकेट को जीरो करके हम लोग क्या कर रहे थे, सोल्व कर रहे थे, एंगल निकाल रहे थे और उसके फिर डिपेंडिंग जो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट थी हम उसको वो काम दे रहे थे, है ना। अब इसी तरीके का कुछ काम हमें इस क्वेश्चन में करना है, थोड़ा सा ट्रिकी है क्वेश्चन में, ध्यान देखना कैसे करेंगे हम इस क्वेश्चन को। हमारे पास गिवन क्या है, cos x plus cos y minus cos of x plus y equals to three by two. ये उसने हमारे को गिवन दे रखा है, हमारे से sine x plus cos y की वैल्यू मांग रहा है, है ना। अब देखो क्या cos c plus cos d का फॉर्मूला लगा सकता हूँ, जो दिख रहा है उस पर कैरी फॉरवर्ड करते हैं ना, चलते हैं उस पर जो दिख रहा है हमारे को, देखें जाएंगे बीच में बनाते जाएंगे हम लोग कि क्या हमारे को निकालना है वहां से। Cos x plus cos y क्या होता है, तो cos c plus cos d, two cos c plus d by two और cos c minus d by two. तो यहाँ से क्या आ गया हमारे पास, two cos x plus y by two into cos of x minus y by two, correct है। अब जब मैं हाफ एंगल में आ ही गया हूँ तो इसको भी हाफ एंगल में कन्वर्ट कर लिया जाए, तभी तो उनके बीच में कुछ रिलेशन निकलेगा हमारा, है ना। अब minus cos x plus y, cos angle को उसके हाफ में कन्वर्ट करना हो कोस की टर्म्स में, तो फॉर्मूला क्या होता है, cos two theta equals to क्या होता है हमारे पास formula, cos two theta equals to two cos square theta minus one, है ना। तो यहाँ पे फॉर्मूला लगा दो, क्या आ गया हमारे पास, two cos square x plus y by two minus one. ये हमने क्या कर दिया, इसको भी कन्वर्ट कर दिया किसमें, हाफ एंगल में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब देखो इसको कुछ एडजस्ट कर सकते हैं हम लोग, करो इसको two cos x plus y by two आ गया मेरे पास यहाँ पर, into cos of x minus y by two आ गया यहाँ पे, minus two cos square x plus y by two, और माइनस और माइनस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास plus one equals to three by two. अब इस प्लस वन को अगर मैं वहाँ पे शिफ्ट करूँ तो three by two minus one कितना हो जाएगा मेरे पास, क्या मैं इसको वन बाई टू करके एडजस्ट करके लिख दें, है ना, इसी स्टेटमेंट में। तो हमारे पास क्या आ गया बेसिकली वन बाई टू आ गया, यहाँ जो प्लस वन बन रहा था मैंने उसको वहाँ शिफ्ट करके three by two minus one करके वन बाई टू कर दिया यहाँ पे, ठीक है। अब इस टू को इधर शिफ्ट करो, कितना आ रहा है देखो ध्यान से देखना कैसे हम मैनिपुलेट करके हमारी इस एक्सप्रेशन को आ, लिखेंगे सो that मैं जीरो से इक्वेट कर पाऊँ, ताकि मैं एक्स या फिर वाई निकाल पा रहा हूँ। यहाँ पे फोर कोस आ गया हमारे पास, यहाँ पे cos x minus y by two आ गया, यहाँ पे क्या किया अभी टू को शिफ्ट करा इधर की तरफ, four cos square x plus y by टू इक्वल्स टू वन आ गया मेरे पास यहाँ पे, लेकिन अभी भी हम बात कर रहे हैं जीरो बनाने की, लेकिन जीरो तो अभी भी नहीं बन रहा है, तो अभी फिर कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ेगा और हमारे को, है ना। एक बार बताओ, क्या मैं इस वन को देखो ध्यान से, क्या एक यहाँ पे स्क्वायर बन रहा है ना, two cos x plus y by two का होल स्क्वायर बन रहा है यहाँ पे, क्या यहाँ पे two into two cos x plus y by two आ रहा है, आ रहा है ना, कुछ ए स्क्वायर और टू ए टाइप की इक्वेशन मेरे पास बन रही है यहाँ पे, तो मतलब बस बी मिसिंग है। अगर मैं इसको बी मान लूं तो क्या a square plus b square minus two a b वाली इक्वेशन मैं बना सकता हूँ यहाँ पे। अब बी को इन्वॉल्व कैसे किया जाए इस स्टेटमेंट के अंदर, है ना, यही यहाँ पे हमारे पास एडजस्ट करना है। क्या मैं इस वन को ध्यान से देखना, अब मुझे पता है कि ट्रिग्नोमेट्री में हमारे पास होती है identity sine square x plus cos square x is one, तो क्या मैं वन भी तो sine square x plus cos square x होता है ना, है ना, तो मैं इसको वापस रिवर्स वाले प्रोसेस को यूज करेंगे। तो क्या मैं इस वन को ऐसे लिख सकता हूँ, sine square x minus y by two plus cos square x minus y by two लिख सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट मेरी इसके बराबर आ गई, है ना। अब इस पूरी स्टेटमेंट को उधर की तरफ अगर मैं शिफ्ट करूं या फिर, अ, cos square x minus y by two को इधर ले आएंगे तो नेगेटिव में बन जाएगा, कोई नहीं, उधर ही लेके चलते हैं हम लोग। क्या आ गया हमारे पास, cos square x minus y by two plus four cos square x plus y by two minus, देखो ये नेगेटिव हो जाएगा वहां पे जाके, minus four cos x plus y by two into x cos of x minus y by two किसके बराबर, प्लस में, यहाँ पे प्लस में हमारे पास क्या था, साइन था, तो plus sine square x minus y by two किसके बराबर आ जाएगा हमारे पास, जीरो के बराबर आ जाएगा, सही है। इस पूरे स्टेटमेंट को मैंने उसकी तरफ शिफ्ट कर दिया, तो हमारे पास देखो क्या बन रहा है, देखो ए स्क्वायर, क्या ये two cos x plus y by two का स्क्वायर बन रहा है, तो b square minus two into two cos x plus y by two और cos x minus y by two. तो क्या मैं इस पूरे को कलेक्ट करके एक स्क्वायर फॉर्म कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हैं। क्या बनेगा हमारे पास, कोस ऑफ, देखो cos of x minus y by two minus two cos of x plus y by two का होल स्क्वायर बन गया यहाँ पे हमारे पास, बन गया ना। देखो क्या किया हम लोगों ने, टर्म्स को कंबाइन किया और a square plus b square minus two a b वाली आइडेंटिटी से उसको वापस पैक कर दिया। साथ में आ गया मेरे पास plus sine square x minus y by two equals to zero. अच्छा एक बात बताओ, क्या किसी नंबर का square plus some other number का स्क्वायर अगर जीरो होता है, हमारे को रिलेशन पता है कि अगर a square plus b square अगर जीरो है और रियल नंबर सिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ तो ए भी जीरो होता है और बी भी जीरो होता है, सही बात है। तो यहाँ पर हमारे पास इसका square plus sine x minus y by two का स्क्वायर है ना, बेसिकली यहाँ पे साइन स्क्वायर का मतलब ये होता है इक्वल्स टू जीरो है। तो क्या मैं यहाँ से बोल सकता हूँ कि cos of x minus y by two minus two times cos of x plus y by two भी जीरो होगा। देखो जीरो बनाना चाह रहे थे हम लोग, ले आए जीरो में, और साथ साथ sine of x minus y by two भी जीरो होगा। क्या मैं यहाँ से बोल सकता हूँ कि x minus y by two zero होगा? तो इसका मतलब यहाँ से क्या आ गया हमारे पास, x इक्वल्स टू वाई आ गया यहाँ पे, है ना।
X equals to y आ गया। अब x इक्वल्स टू वाई यहाँ पुट कर दो, x इक्वल्स टू वाई यहाँ पुट करोगे तो ये भी अगेन जीरो हो गया। कोस जीरो कितना होता है वन, तो one minus two cos x plus x by two equals to zero. X plus x कितना हो गया अपने पास टू एक्स, तो टू एक्स बाई टू हमारे पास अगेन एक्स आ गया, तो कितना आ गया one minus two cos x की वैल्यू आ गई मेरे पास जीरो। यहाँ से आ गया मेरे पास कोस एक्स इक्वल्स टू कितना one by two, cos x कितना आ गया वन बाई टू, तो कोस एक्स पॉजिटिव है और मुझे कोस एक्स पॉजिटिव आ गया यहाँ पे वन बाई टू आ गया, तो दिस इंप्लाइज मैं क्या बोल सकता हूँ एक्स की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, cos x one by two कहाँ पे होता है, यस कहाँ पे पाई बाय थ्री पर, कोस एक्स कहाँ पे होता है पाई बाय थ्री पर, तो एक्स आ गया pi by three, x y के बराबर था तो ये भी किसके बराबर हो गया वाई के बराबर हो गया, तो एक्स की वैल्यू पाई बाय थ्री और वाई की वैल्यू भी क्या आ गई मेरे पास पाई बाय थ्री। अब मुझे वैल्यू किसकी चाहिए, मेरे को चाहिए साइन एक्स प्लस में कोस वाई की वैल्यू, है ना, sine x plus cos y, x को पाई बाय थ्री पुट करो, साइन पाई बाय थ्री, वाई को पाई बाय थ्री पुट करो, कोस पाई बाय थ्री, तो साइन पाई बाय थ्री कितना होता है मेरे पास under root three by two, और कोस पाई बाय थ्री कितना होता है मेरे पास वन बाय टू, है ना। तो दिस इंप्लाइज कितना आ गया ये under root three plus one by two, हमारे पास आंसर आ गया sine x plus cos y की वैल्यू क्या आ गई वन प्लस में root three by two, answer D is our correct option. देखो कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा सा आपको क्रोनोलॉजी लगाना है कि मुझे जीरो से इक्वेट करने के लिए थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, थोड़ा सा मैनिपुलेशन करना पड़ेगा, और मैनिपुलेशन आपके सामने है कि मैंने वन को sine square angle plus cos square angle लिखा है यहाँ पर, और बस कम स्क्वायर पैक करके अगेन दो स्क्वायर के सम जो है मेरे पास जीरो था, तो इंडिविजुअल जो उनकी वैल्यू होगी वो जीरो होगी। यहाँ से आया एक्स इक्वल्स टू वाई और cos x equals to one by two, इसका मतलब एक्स आ गया यहाँ से हमारा कितना पाई बाई थ्री, हमने वैल्यू वापस पुट करी, sine x plus cos y, answer आ गया हमारे पास one plus root three by two. तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा बेटा। आ, इस 90 डेज चैलेंज को एक्सेप्ट करना है ना, पूरा अच्छे से प्रिपरेशन करनी है मेंस की और पूरा फोड़ देना मेंस के एग्जाम को। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे इस चैनल में ताकि आपका अपना फ़ायदा हो पाए। Thank you.